नमस्कार, मैं नेहा विश्वकर्मा। शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। Congress आज अपना 139वां स्थापना दिवस मना रही है। पार्टी अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए महाराष्ट्र के nagpur शहर में गुरुवार को एक मेगा रैली के जरिए अपने चुनाव अभियान की शुरुआत की। Congress के 139वें स्थापना दिवस पर रैली है तैयार है हम आयोजन के लिए। माना जा रहा है कि इस रैली के जरिए Congress 2024 लोकसभा चुनाव के लिए शंखनाद करेगी। खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता ओमशील जुड़ चुके हैं। ओमशील, 139वां अधिवेशन, इस मौके पर क्या कुछ खास रहने वाला है?
देखिए, 139वां स्थापना दिवस Congress आज मना रही है और आपको बता दूं RSS के गढ़ nagpur से उन्होंने महारैली का शुरुआत किया है और चुनावी बिगुल 2024 के लिए Congress ने nagpur से शुरू कर चुका है। चुनावी बिगुल Congress ने फूंक दिया है। अब इस पर सवाल ये उठता है कि अभी 14 जनवरी से Rahul Gandhi की और Congress पार्टी की bharat nyay yatra यानी भारत जोड़ो यात्रा 2.0 भी निकलने वाला है और वो जिस क्षेत्र से मणिपुर से उसकी शुरुआत होनी है और वो मुंबई में जाके उसकी समापन होगी।
जी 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 जी
वो जो 355 लोकसभा जो सीटें हैं उसको वो कवर करेंगी। और अभी अगर हम 355 में से देखें तो अभी Congress के पास उन 355 सीटों में से मात्र 19 सीटें हैं। तो 19 सीटों में से अब ये यात्रा होती है, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा जब हुई थी उसके बाद हिमाचल का चुनाव हुआ, कर्नाटक का चुनाव हुआ, कहीं ना कहीं फायदा देखने को मिला Congress पार्टी को। पर क्या इसमें फायदा अब भारत nyay yatra अगर वो निकाल रहे तो उसमें फायदा मिलता है या नहीं मिलता है। अब हम अगर आते हैं आज की इस महारैली पर, Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mallikarjun Kharge का संबोधन होना है आज, Rahul Gandhi का संबोधन होना है, sonia gandhi का भी होना था, पर sonia gandhi का तबीयत ठीक नहीं रहा इसलिए वो वहां पहुंच नहीं पाई और उनका संबोधन नहीं हो रहा है। अब देखने वाली बात यह होगी नेहा कि अब इस जो महारैली है RSS का गढ़ है।
जी।
अगर हम Congress की इतिहास की बात करें तो Congress के जितने भी नेता हैं उनका साफ तौर पर कहना है कि जो जिन जिन चीज़ों का हम nagpur से आगाज किए हैं, चाहे हम वो असहयोग आंदोलन की बात कर लें या फिर हम बात करें इंदिरा गांधी जब Congress की अध्यक्ष बनाई जानी थी उसका भी प्रस्ताव Congress ने nagpur में ही पारित किया था। तो और जिस जिस चीज़ का आगाज nagpur से Congress करती आई है उसमें विजय पाया है Congress ने। तो अब देखने वाली बात यह होगी कि 2024 का बिगुल फूका गया है उसमें क्या कुछ निकल के आने वाला है।
लेकिन ओमशील, यहाँ पर सवाल ये है कि जब उस वक्त Congress का गठन हुआ तब आजादी के लिए हुआ था, आज जो है Congress की स्थिति अलग है, तो किस तरह की तैयारियां करने की जरूरत है Congress की, क्योंकि विधानसभा में Congress ध्वस्त नजर आई।
बिल्कुल, congress अभी अगर हम वर्तमान की बात करें तो congress काफ़ी कमज़ोर राजनीतिक दल हम मान सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से अभी हमने पूर्व में देखा कि 5 राज्यों में भी चुनाव हुए थे, वहां पे जिस तरीके से प्रदर्शन रहा, सिर्फ तेलंगाना में ही सरकार congress ने बनाया और उसके बाद जो 3 राज्य जो हिंदी पट्टी के थे वहां पर bjp ने बिल्कुल स्वाइप किया और पूर्ण बहुमत की सरकार bjp की आई और congress को भारी शिकस्त का सामना करना पड़ा।
जी
पर अब ये देखने वाली बात होगी कि जो आगामी लोकसभा चुनाव हैं उसके लिए क्या कुछ तैयारियां रहती है, क्या जो ये महारैली कर रहे हैं ये शक्ति प्रदर्शन दिखा, क्या एक तरीके का शक्ति प्रदर्शन हम कह लें, क्योंकि अगर हम इस रैली की बात करें नेहा, तो जो हाई कमान है, चाहे हम वो बात करें Rahul Gandhi की, जो पार्टी प्रेसिडेंट Mallikarjun Kharge की, उन लोगों के लिए एक अलग स्टेज बनाया गया है।
जी
CWC के जितने भी मेंबर हैं उनके लिए एक अलग स्टेज बनाया गया है, वहीं जितने भी राज्य के मुख्यमंत्री हैं उनके लिए भी एक अलग स्टेज बनाया गया है।
जी
रेवंत रेड्डी तेलंगाना के मुख्यमंत्री भी वहां पर पहुंच चुके हैं। तो देखने वाली बात यह होगी कि congress पूरा अपनी शक्ति प्रदर्शन पूरे तरीके से दिखा रही है। अब क्या कुछ इससे निकल के सामने आता है, क्या ये जो मैसेज देना चाहती है congress, इंडिया गठबंधन एक तरीके से कहा जा रहा है कि एकजुट नहीं हो पा रही है, क्या ये congress अपना एक शक्ति प्रदर्शन दिखा रही है bjp को भी और इंडिया गठबंधन को कि हम लोग साथ मिलकर लड़ते हैं?
जी जी।
क्योंकि अगर हम महाराष्ट्र की प्रदेश की बात करें,
ओमशील, इंडिया गठबंधन तो बाद में मजबूत होगा, पहले congress की मजबूती की बात है। और इसके साथ ही एक और सवाल खड़ा हो रहा है कि मणिपुर से लेकर महाराष्ट्र तक का जो ये भारत जो न्याय यात्रा का सफर है ये तय किया जा रहा है, इसके पीछे की क्या रणनीति है और bharat nyay yatra का मैसेज क्या है?
देखिए, bharat nyay yatra का एक जो मणिपुर से इसकी शुरुआत हुई है, कहीं ना कहीं इसमें बड़ा मैसेज देने की ये कोशिश की गई है कि मणिपुर में आपने देखा होगा पूर्व के दिनों में जिस तरीके से वहां पर हिंसा हुई, नग्न अवस्था में महिला को वहां घुमाया गया, तमाम तरीके के आरोप सरकार पर लगे, केंद्र सरकार पर, गृह मंत्रालय पर विपक्ष ने लगाया।
जी
तो इसको कहीं ना कहीं भुनाने की कोशिश। और अगर हम बात करें जो ये bharat nyay yatra ये मणिपुर से निकाल रहे हैं, इसका समापन उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड से होते हुए ये मुंबई पे आके, महाराष्ट्र के मुंबई पे आके इसको रुकना है। तो मेन जो इनके फोकस राज्य जो रहेंगे वो उत्तर प्रदेश, इनको साधना बहुत जरूरी है, क्योंकि अभी आगामी लोकसभा चुनाव में कहीं ना कहीं congress का ये मानना है कि जो राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा है उससे बड़ा माइलेज लेने की कोशिश bjp करेगी, पर ऐसा होना नहीं चाहिए, ये धार्मिक मामला है।
जी जी जी
पर कहीं ना कहीं congress इसे भी मान रही है। पर अब देखने वाली बात ये होगी नेहा कि जो यूपी, बिहार, झारखंड, जो कि अगर हम बिहार की बात करें तो जेडीयू और आरजेडी एक अहम सहयोगी उनकी अलायंस पार्टनर है congress की।
जी
अभी जेडीयू में जिस तरीके के खटपट चल रहे हैं, जेडीयू की राजनीति गर्म है। अभी उनकी पदाधिकारियों, राष्ट्रीय पदाधिकारियों की मीटिंग हो रही है, कल राष्ट्रीय कार्यकारिणी की भी बैठक होनी है।
ठीक है,
तो तमाम ऐसे सवाल हैं जो कि उठ रहे हैं कि congress मजबूत हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, या फिर उनके जो अलायंस की पार्टी है, सहयोगी दल हैं, वही उनके लिए सवाल खड़े करेंगे। नेहा।
बहुत बहुत शुक्रिया ओमशील ज्यादा जानकारी के लिए।